Hello friends, welcome to our channel Future Online Classes. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे डीएलएड सेकेंड ईयर से जुड़े पेपर एस नाइन के ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो हम लोग इस वीडियो में जो आपका मेथड पेपर है विज्ञान का शिक्षण शास्त्र, उसके इकाई थ्री को हम लोग देखेंगे। इससे पहले इकाई वन और इकाई टू का वीडियो बन चुका है, आप लोग जाकर देख सकते हैं। आज जो आपका ये अभी का वीडियो है किसका है, इकाई थ्री का वीडियो है, जिसमें आपको पढ़ना है विज्ञान पाठ्यक्रम के अवधारणात्मक आधार के बारे में आपको जानना है। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहे, हम लोग इस इकाई के सारे महत्वपूर्ण पॉइंट को देखेंगे। तो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो आप लोग इस वीडियो में बने रहे। तो सबसे पहले हम इसमें बात करेंगे, सबसे पहले इसमें क्या बात करेंगे हम लोग, पाठ्यक्रम के आधारभूत सात थीम एवं उनके अवधारणात्मक स्तंभ एवं सवाल के ऊपर हम लोग बात करेंगे। तो जो आपका उच्च प्राथमिक जो पाठ्यक्रम है उसमें जो आपका शीर्षक है विज्ञान के कौन कौन से आपके हैं, सात जो आपका है खाद्य पदार्थ, सजीव जगत, गतिशील वस्तुएं, व्यक्ति और विचार, सौरमंडल, वस्तुओं का निर्माण, प्राकृतिक संसाधन और प्राकृतिक घटना एवं परिघटना। ठीक है, ये आपके सात थीम हो गए आधारभूत, ठीक है, पाठ्यक्रम के साइंस के। और हम एक एक करके सबके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं खाद्य पदार्थ के बारे में। ठीक है, पहला क्या आपका है खाद्य पदार्थ। ठीक है, तो खाद्य वह सामग्री है जो अपने प्राकृतिक रूप में उत्पन्न होती है। ठीक है, जो आपका खाद्य कैसा सामग्री है, वैसा सामग्री है जो अपने नेचुरल रूप में क्या होती है, उत्पन्न होती है। इसे मानव द्वारा अपने विकास, पोषण और आनंद के लिए उपयोग किया जाता है। यानी कि हम लोग जो चीज़ें खाते हैं, जो खाद्य के रूप में उपयोग करते हैं, किसके लिए करते हैं, अपने शरीर के पोषण के लिए करते हैं, आनंद के लिए करते हैं, क्योंकि कोई चीज़ हम लोग खा कर क्या करते हैं, अच्छा महसूस करते हैं। तो ये सब के लिए भी खाद्य पदार्थ काफ़ी ज़रूरी है। जैसे आप उदाहरण देख सकते हैं यहाँ पे आपका गेहूँ हो गया, चावल हो गया, ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, दलहन हो गया, फल हो गया, सब्जी हो गया, मांस हो गया, मछली हो गया, ये सब क्या हो गया, आपके खाद्य पदार्थ हो गए। तो जीवन में काफ़ी ज़रूरी है खाद्य पदार्थ, क्योंकि हम लोग खाना खाकर ही ज़िंदगी मतलब जी सकते हैं। तो खाना खा खाना खाना काफ़ी ज़रूरी है और इसके लिए हमें खाद्य पदार्थ की भी ज़रूरत पड़ती है। तो हम लोग कैसे उसे मतलब अपने जीवन में लाते हैं, तो या तो उसे मतलब उपजाते हैं या फिर प्राकृतिक रूप में हमें चीज़ें मिलती है। तो ये आपके खाद्य पदार्थ हो गए। नेक्स्ट आपका है दूसरा सजीव जगत। दूसरा क्या आपका है, सजीव जगत। ठीक है, तो सजीव जगत के पाठ्यक्रम में जीवों में विविधता की संकल्पना, जीवधारियों का वर्गीकरण, जंतुओं की संरचनात्मक संगठना, मानव कार्यकी जैसे कि आपका पाचन एवं अवशोषण, सांस लेना एवं श्वसन, प्रचलन एवं गति आदि वनस्पतियों में विविधता इत्यादि का अध्ययन किया जाता है। जो आपका सजीव जगत है वो क्या है आपके, जैसे कि विविधता की संकल्पना, जैसे कि जीवों में क्या होता है, बहुत सारी विविधताएं पाई जाती है, उसका वर्गीकरण बहुत सारे आधार पे होता है, उनकी संरचनाओं में बहुत सारी आपको देखने को चीज़ें मिल जाएगी। ठीक है, जैसे आपका पाचन और शोषण सबका अलग अलग प्रक्रिया होता है, सांस लेने का तरीका होता है, ठीक है, श्वसन प्रचलन अलग अलग होती है, सबकी गति अलग अलग होती है। ये सब क्या हो गया आपके सजीव जगत में सब चीज़ें आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आपका तीसरा है गतिशील वस्तुएं। क्या है आपका तीसरा, गतिशील वस्तुएं।
इसके पाठ्यक्रम के अंतर्गत गति की विभिन्न भौतिक सिद्धांतों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। जैसे आपका गतिशील वस्तुओं में बात करें तो जैसे बल हो गया, घर्षण हो गया, दूरी हो गया, आपका मापन हो गया, ठीक है। जैसे कि ये सब जीव जंतुओं में आप प्रयोग कर सकते हैं, तो ये आपके गतिशील वस्तुएं कहलाएंगे, ठीक है। तीसरा आपका रहेगा व्यक्ति और विचार। इस थीम का सार क्या है आपके कि शिक्षार्थियों की मानवीय मूल्यों, स्वच्छता, ईमानदारी, सहयोग, सत्य, सामाजिक अंतःक्रिया, जीवन और पर्यावरण के प्रति सजगता आदि को आत्मसात करने की सहायता करना। जो व्यक्ति होते हैं उसके अंदर क्या होती है, बहुत सारे विचार भी होती है। तो जैसे जैसे व्यक्तियों का मतलब उम्र बढ़ता है वैसे वैसे क्या उसके अंदर विचार भी बढ़ता है। तो जैसे जैसे व्यक्ति मतलब अच्छे मतलब माहौल में रहेंगे वैसे वैसे उनका विचार भी अच्छा होगा। तो उसके अंदर क्या ज़िम्मेदारी की भावना होगा, सहयोग की भावना होगा, सत्य बोलने की हमेशा भावना होगी, सामाजिक अंतःक्रिया अच्छा होगा। तो ये सब काफ़ी ज़रूरी है व्यक्ति के अंदर। तो आपके व्यक्ति और विचार हो गए। नेक्स्ट आपका है सौरमंडल, ठीक है। तो सौरमंडल की बनावट की बात कर ले, खगोलीय पिंड आपका हो गया, ग्रह हो गया आपका, सूर्य हो गया, चंद्रमा हो गया, उपग्रह हो गया आपका, क्षुद्र ग्रह हो गया, ब्रह्मांड हो गया, आकाश हो गया, महासागर हो गया। ये सब का अध्ययन हम लोग कहाँ पे करते हैं, तो सौरमंडल के अंतर्गत करते हैं, जो आपके साइंस के आपके थीम हो गए। नेक्स्ट आपका है छठा, वस्तुओं का निर्माण। क्या आपका वस्तुओं का निर्माण कैसे होता है, तो पाठ्यक्रम के इस प्रकरण में विभिन्न वस्तुओं के निर्माण की वैज्ञानिक विधि का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। यानी कि जो आपका पाठ्यक्रम है, जो आपका थीम है वस्तुओं का निर्माण, उसमें क्या होता है, जो भी चीज़ें कैसे कैसे उसका निर्माण होता है उसके बारे में हम लोग अध्ययन करते हैं, वस्तु के निर्माण के बारे में अध्ययन करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका है प्राकृतिक संसाधन, जैसे आपका ईंधन हो गया, जल हो गया, प्रकाश हो गया, ये सब क्या आपके नेचुरल रिसोर्सेस है जो हम लोग को क्या है मानो मतलब मुफ्त में मिला है, गॉड गिफ्टेड है। तो ये सब का हम लोग कहाँ पे प्रयोग करते हैं, प्राकृतिक संसाधन में आप लोग पढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका अगला है प्राकृतिक घटना एवं परिघटना, ठीक है। क्या है, प्राकृतिक घटना एवं परि परिघटना, ठीक है, परिघटना। तो प्राकृतिक रूप से घटने वाली घटनाएं जिनका जीवमंडल पर व्यापक रूप से प्रभाव पड़ता है, प्राकृतिक घटना कहलाता है, ठीक है। जैसे आपका भूकंप हो गया, ठीक है, ज्वालामुखी हो गया, बाढ़ हो गया, आगजनी हो गया, जलवायु परिवर्तन हो गए, ध्रुवों पर बर्फ का पिघलना हो गया, ये सब क्या आपके नेचुरल घटना है, ठीक है। प्राकृतिक रूप से घटना घटती है, ये कोई मानव द्वारा नहीं होता, ये कैसे होता है आपके नेचुरल द्वारा होता है, जिससे क्या होता है बहुत सारे मतलब हम लोग को हानियाँ भी झेलनी पड़ती है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में भी आप लोग बच्चों को पढ़ना काफ़ी ज़रूरी है, जानना ज़रूरी है कि इनका बचाव कैसे होगा, इन इनके लिए कैसे हम लोग उपयोग कर सकते हैं, जब ये घटनाएं घटे तो हम लोग कैसे वहाँ से बच सकते हैं। तो इन सभी की चीज़ों के बारे में बच्चों को भी जानना काफ़ी ज़रूरी है। नेक्स्ट आपका पॉइंट रहेगा विज्ञान पाठ्यक्रम में बच्चों की अवधारणाओं की समझ कैसे विकसित करेंगे, ठीक है। क्या रहेगा आपका नेक्स्ट आपका, जो आपका विज्ञान का जो विषय है, विज्ञान का जो पाठ्यक्रम है, उसमें बच्चों की अवधारणाओं की, की समझ कैसे विकसित करेंगे, ठीक है। तो आप कैसे विकसित कर सकते हैं, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, शिक्षक को अन्वेषण और चर्चा के अवसर प्रदान करके बच्चों में जटिल अवधारणाओं को समझने की सुविधा प्रदान करनी चाहिए, ठीक है। आप क्या करेंगे, बच्चों को खोज करने के लिए हमेशा प्रेरित करेंगे, चर्चा के लिए प्रेरित करेंगे, बच्चों को अवसर देंगे कि चीज़ों के बारे में समझे, खोजे, ताकि बच्चों के अंदर क्या हो जाए, एक मतलब है क्रिटिकल थिंकिंग का विकास हो सके, ठीक है। नेक्स्ट आपका अगला पॉइंट है, एक, एक शिक्षक को युवा बच्चों को परिपूर्ण विकसित करने और बढ़ने की क्षमता को बढ़ावा देने के लिए धैर्य और दृढ़ता के साथ एक संवादात्मक भूमिका निभानी चाहिए, ठीक है। जैसे कि बच्चों के अंदर जैसे विकास करना है, उनकी क्षमताओं के बारे में विकास करना, उनकी क्षमताओं को बढ़ाना है, तो बच्चों के अंदर क्या करेंगे, मतलब बोलेंगे धैर्य रखें, ठीक है, चीज़ों के बारे में आसानी से पढ़े, समझे, एक धैर्य रखे ताकि आप चीज़ों को अच्छे से ढंग से, अच्छे ढंग से समझ सके। क्योंकि जब तक आपके अंदर धैर्य नहीं रहेगा, दृढ़ता नहीं रहेगी, तो आप चीज़ों को आप आसानी से नहीं समझ सकते हैं। तो बच्चों के अंदर हमेशा मोटिवेट करते रहना है विज्ञान के प्रति कि आप चीज़ों को आसानी से पढ़े, समझे, बार बार पढ़े, ठीक है। जब डाउट हो तो आप सवाल हमसे पूछ सकते हैं, ताकि आप पढ़ने के बाद शिक्षा को अच्छी ढंग से ग्रहण कर सकते हैं। तो आपके अंदर पेशेंस होना काफ़ी ज़रूरी है, ठीक है, ताकि आप पेशेंस के माध्यम से चीज़ों को आप समझ सकते हैं। तो आप अपने अपने अंदर हमेशा पेशेंस रखें, चीज़ों को समझने का प्रयास करें, और नहीं समझ आए तो आप शिक्षक से पूछ सकते हैं, क्योंकि शिक्षक का काम ही क्या है, चीज़ों को बताना, बच्चों को समझाना सरल भाषा में, तब जाकर आप चीज़ों को सीख सकते हैं। नेक्स्ट आपका पॉइंट रहेगा, शिक्षक को सभी बच्चों की ज़रूरतों को संबोधित करके सीखने की सुविधा प्रदान करने का प्रयास करना चाहिए। यानी कि एक शिक्षक को क्या करना चाहिए, बच्चों की जो भी ज़रूरतें होती है उसको क्या करना है, पहले एकत्र करना है, उसके बाद चीज़ों को बच्चों को बताना है, ताकि बच्चे के अंदर क्या हो सके, चीज़ों को आसानी से समझ आ सके। तो ऐसे यहाँ पे शिक्षक का अहम रोल हो जाता है कि बच्चों के अनुरूप ही शिक्षक को पढ़ाना चाहिए। नेक्स्ट का पॉइंट है, शिक्षक द्वारा छात्रों के लिए एक सहायक के रूप में कार्य करने पर अध्ययन का लाभ अधिकतम होता है। यानी कि यहाँ पे जो शिक्षक हैं एक सहायक के रूप में बच्चों की जब मदद करेंगे तो क्या हो जाएगा, विज्ञान की समझ बच्चों के अंदर काफ़ी डेवलप होगा और बच्चे आसानी से विज्ञान को समझ सकते हैं। तो शिक्षक का भी रोल अहम यहाँ पे हो जाता है। तो आपके ये इकाई थ्री थे। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे, और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। तब तक धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.